सो फाइनली दुनिया की most awaited super hero movie Avengers Endgame release हो गई और उसी के साथ ग्यारह साल पुरानी सीरीज का एंड हो गया। आगे बढ़ने से पहले मैं एक चेतावनी देना चाहूंगा गाइस, स्पॉइलर अलर्ट। अगर आपने दोस्तों एवेंजर्स एंडगेम नहीं देखी है तो कृपया ध्यान दें कि इस वीडियो में कुछ बहुत ही भारी भरकम स्पॉयलर्स हैं, तो यहाँ से वीडियो अपनी ही मर्जी से देखें। आपने एंड गेम तो देख ली, पर क्या आप उसकी एंडिंग में छुपे सीक्रेट मैसेज को समझ पाए? अगर नहीं दोस्तों तो यहाँ से इस वीडियो को पूरा देखना। इस वीडियो में दोस्तों मैं उस मैसेज को ब्रेक डाउन करके आपको समझाने की कोशिश करूंगा। गाइस, हमेशा मार्वल की मूवीज के एंड में सारे क्रेडिट्स के आने के बाद एक पोस्ट क्रेडिट सीन आता है, जिसमें कि वो नेक्स्ट मार्वल की मूवी का एक हिंट या फिर टीजर देते हैं, जिससे कि एम सी यू के फैंस की एक्साइटमेंट और भी ज्यादा बढ़ जाती है और वो तिलमिलाने लगते हैं कि भाई अब क्या होगा। पर इस बार दोस्तों अगर आपने ध्यान दिया हो तो एवेंजर्स एंड गेम में कोई भी पोस्ट क्रेडिट सीन नहीं था। सारे फैंस मूवी खत्म हो जाने के बाद क्रेडिट्स को देख रहे थे ये उम्मीद लगाकर कि अब कुछ आएगा, लेकिन कुछ भी नहीं आता। पर अगर आपने नोटिस किया हो दोस्तों, सब कुछ खत्म हो जाने के बाद एंड में मार्वल स्टूडियोज का लोगो आता है और बैकग्राउंड में हैमर की आवाज आती है कुछ ऐसे। कुछ याद आया दोस्तों? ये हैमर की आवाज थी फर्स्ट आयरन मैन मूवी की, जिसमें टोनी स्टार्क अपना सूट बिल्ड कर रहे थे। फर्स्ट आयरन मैन मूवी दोस्तों दो हज़ार आठ में आई थी, जहां से आप यूं कह सकते हैं कि एवेंजर्स सीरीज की एक तरह से शुरुआत हुई थी। एवेंजर्स एंड गेम में दोस्तों टाइम ट्रैवल एक तरह से मूवी का हाईलाइटिंग कोर रहा है, जिसमें कि ये पूरी मूवी बेस्ड है। अगर आपने दोस्तों इन्फिनिटी वॉर देखी हो तो उसमें थैनोस ने इन्फिनिटी स्टोन को यूज करके चुटकी बजा के पूरे यूनिवर्स में से आधी पॉपुलेशन को खत्म कर दिया था। उसके बाद एंड गेम की शुरुआत में सारे बचे हुए एवेंजर्स थैनोस के पास जाते हैं उसको मारकर इन्फिनिटी स्टोन के जरिए फिर से सब कुछ पहले जैसा कर देने की उम्मीद में। लेकिन थैनोस ने यहाँ पर उल्टी चाल चली, उसने सारे इन्फिनिटी स्टोन्स को डिस्ट्रॉय कर दिया, जिससे कि एवेंजर्स की सारी उम्मीदें टूट जाती हैं। मूवी के प्लॉट में हमें यह दिखाया गया है कि एंटमैन क्वांटम रिलीम के जरिए टाइम ट्रेवल की पॉसिबिलिटी के बारे में सभी एवेंजर्स को बताते हैं, पर उस तरीके में एक प्रॉब्लम थी और टोनी स्टार्क उस प्रॉब्लम को सॉल्व करके अपना खुद का एक मॉडल बनाते हैं टाइम ट्रेवल करने का। टाइम ट्रेवल को अंजाम देने के लिए आयरन मैन एक मोबियस स्ट्रिप जैसा मॉडल बनाते हैं, जैसा कि आपने मूवी में देखा होगा जब जार्विस मॉडल सक्सेसफुल कहता है। मोबियस स्ट्रिप दोस्तों एक बहुत ही स्पेशल टाइप का मैथमेटिकल स्ट्रक्चर है। अनलाइक स्पीयर और क्यूब, मोबियस स्ट्रिप में सिर्फ एक ही साइड होती है। आप खुद इस मॉडल को अपने आप बना सकते हैं एक पेपर की हेल्प से। अगर हम दोस्तों पेन से इस पर एक लाइन ड्रॉ करें तो हम पूरे पेपर पर एक लाइन ड्रॉ कर सकते हैं बिना पेन को उठाए। मतलब कि आप जहां से स्टार्ट करोगे फिर से वहीं पर वापस आ जाओगे। अब आप सोच रहे होंगे कि टाइम ट्रेवल का इससे क्या लेना देना है। एंटमैन के अकॉर्डिंग दोस्तों सिंपली टाइम ट्रेवल करके पास्ट में जाकर बेबी थैनोस को मार दिया जाए, पर इसमें एक प्रॉब्लम थी। मूवी के अंदर टाइम एक मोबियस स्ट्रिप की तरह ट्रेवल कर रहा था। अगर पास्ट में जाकर सारे एवेंजर्स बेबी थैनोस को मार देते तो एक ऑल्टरनेट टाइमलाइन क्रिएट हो जाती, जिससे कि वो सब जो ऑलरेडी हो चुका है वो फिर से होता, जो कि एवेंजर्स बिल्कुल भी नहीं चाहते।
सो एवेंजर्स ये डिसाइड करते हैं कि वो टाइम ट्रैवल करके सारे स्टोन्स को इकट्ठा करेंगे और वापस करंट टाइमलाइन में आकर इन्फिनिटी स्टोन्स को स्नैप करके जो कुछ हुआ था उसको रिवर्स कर देंगे, जो कि पॉसिबल है। अब वापस आ जाओ उस हैमर के साउंड पर। मूवी के एंड में हैमर की आवाज मार्वल सिनेमैटिक यूनिवर्स को एक मोबियस स्ट्रिप की तरह दर्शाती है। मार्वल सिनेमैटिक यूनिवर्स की बाईस मूवीज को इन्फिनिटी सागा कहा गया है, which make sense क्योंकि मोबियस स्ट्रिप का साइन भी इन्फिनिटी के सिंबल जैसा होता है। अगर आप इन सारी मूवीज को शुरू से लेकर एंड तक देखो, आयरन मैन वन से लेकर एवेंजर्स एंड गेम तक, तो ये सब आपस में इंटरकनेक्टेड है एक लूप की तरह। आयरन मैन वन में दोस्तों टोनी स्टार्क अपना पहला सूट बनाते हैं और एंड गेम में भी वो अपना एक स्पेशल सूट बनाते हैं जिससे कि वो इन्फिनिटी स्टोन्स को यूज कर सकें। मतलब कि जहां से ये सारी जर्नी स्टार्ट हुई थी वहीं पर आकर फिर से खत्म हो गई। एवेंजर्स एंड गेम में दोस्तों काफी सारे एवेंजर्स मर जाते हैं और फिर टाइम ट्रैवल भी अब पॉसिबल है, तो कहीं मार्वल स्टूडियोज का क्रेडिट के बाद हैमर के साउंड के जरिए हिंट देने का मतलब तो नहीं था कि ये सारे सुपर हीरोज एक बार फिर वापस आएंगे। इसके बारे में आपका क्या कहना है दोस्तों? क्या आयरन मैन और कैप्टन अमेरिका वगैरह फिर से दोबारा आएंगे? मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। अगर ये वीडियो अच्छी लगी दोस्तों तो इसको लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी ना भूलें। तो गाइज अब मैं आपको मिलूंगा अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care.